क्या होगा अगर सरयू रास्ता बदल दे? जाने कैसे हर आपदा से सुरक्षित रहेगा अयोध्या में प्रभु राम का मंदिर। बाकी नदियों की तरह सरयू नदी भी रास्ता बदलती रहती है। राम मंदिर की नींव बनाते हुए नीचे भुरभुरी रेत मिलने के बाद ही इस पर काम शुरू हो गया। लंबी चौड़ी रिटेनिंग वॉल बनाई गई। साथ ही इमारत की नींव में एक एक इंच भी लोहे का इस्तेमाल नहीं हुआ। बढ़िया क्वालिटी का लोहा भी सौ सालों के भीतर कमजोर पड़ जाता है। अयोध्या में श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा के बाद श्रद्धालुओं की लंबी कतारें लगनी शुरू हो चुकीं। रामलला की प्रतिमा के बारे में दावा किया जा रहा है कि ये हजारों सालों तक सुरक्षित रहेगी। लेकिन जिस मंदिर में लाखों करोड़ों भक्त आने वाले हैं, उसकी सेफ्टी के क्या इंतजाम है? क्या होगा अगर साथ में बहती सरयू नदी ने कभी अपना रास्ता बदल लिया? जानिए मंदिर निर्माण के दौरान इसके लिए क्या बंदोबस्त किया गया है। कई फीट नीचे तक रेतीली जमीन। अयोध्या नगरी सरयू नदी के किनारे बसी हुई है। मंदिर बनाने की तैयारी के दौरान इंजीनियरों को जमीन से कई फीट नीचे तक भुरभुरी मिट्टी मिलती रही। ये अपने आप में बड़ी समस्या थी क्योंकि इससे नींव ही कमजोर हो सकती थी। इसके अलावा एक डर ये भी था कि आगे चलकर कुछ सदियों या दशकों में नदी ने अपना रास्ता मोड़कर मंदिर की तरफ कर लिया तो क्या होगा। इस डर की वजह भी है। दरअसल सरयू ने पहले भी करीब पांच बार रास्ता बदला है। नदियों का रास्ता बदलना कोई अजूबी बात नहीं। लगभग सारी ही नदियां समय समय पर अपना रास्ता बदलती रहती हैं। डॉट इसकी वजह किनारों पर या बीच में मौजूद बड़े पत्थर या किसी भी तरह का भारी जमाव होता है। डॉट कई बार रुकावट के चलते नदी कई धाराओं में बंट जाती है। डॉट भारत में कोसी नदी को सबसे ज्यादा बार अपना रास्ता बदलने के लिए जाना जाता है। अब तक रिकॉर्डेड साक्ष्य में ये तैंतीस बार रूट बदल चुकी। श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के जनरल सेक्रेटरी चंपत राय भी के हवाले से कह चुके कि अतीत में इस नदी ने करीब पांच बार अपना रूट बदला है। पैटर्न को देखते हुए हो सकता है आने वाले 500 सालों में एक बार फिर ये हो जाए। ये विनाशकारी न हो, इसका ध्यान मंदिर बनाते हुए रखा गया। इस तरह बनी नींव। नीचे रेतीली मिट्टी की वजह से पहले टेम्पल एरिया की खुदाई करके 15 मीटर तक की मिट्टी हटा दी गई। डॉट इसके बाद वहां खास तरह की मिट्टी पाटी गई। इसके ऊपर लगभग डेढ़ मीटर तक मेटल फ्री कंक्रीट राफ्ट रखा गया, जिस पर कर्नाटक से आया छह मीटर मोटा ग्रेनाइट पत्थर रखा गया। इतना सब कुछ केवल नींव की मजबूती के लिए हुआ। मजबूत दीवार खड़ी की गई। तकनीकी विशेषज्ञों ने बहुत गहराई से होमवर्क करने के बाद वो डिजाइन बनाया जो नदी के रास्ता बदलने या भूकंप जैसी आपदा में भी श्रीराम मंदिर को प्रोटेक्ट कर सके। मंदिर के चारों ओर एक रिटेनिंग वॉल तैयार की गई, यानी जो इमारत को रिटेन कर सके। ये कंक्रीट की बेहद मजबूत दीवार है जो मंदिर के ऊपर और जमीन के नीचे भी उसे सुरक्षित रखेगी। अलग अलग मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो वॉल जमीन के भीतर करीब 12 मीटर लंबी और सरफेस से ऊपर की ओर 11 मीटर की है। इसमें ग्रेनाइट के पत्थर लगे हुए हैं क्योंकि वो पानी को बेहतर तरीके से सोखते हैं।
लोहे का इस्तेमाल नहीं। करीब दो दशमलव सात एकड़ में फैले मंदिर परिसर को बनाते हुए एक एक बात का ध्यान रखा गया ताकि बड़ी से बड़ी कुदरती आपदा में भी वो सुरक्षित रह सके। मंदिर का मुख्य भवन सत्तावन हजार स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। तीन मंजिल के इस भवन खासकर फाउंडेशन में रत्ती भर भी लोहे का इस्तेमाल नहीं हुआ। ऐसा इसलिए कि मौसम, पानी से लोहे की मजबूती कम होती जाती है, यहाँ तक कि सबसे बढ़िया क्वालिटी का आयरन भी 100 साल से कम उम्र तक रहता है।